नमस्कार, इस वक्त आप sabki Khabar tv देखना शुरू कर चुके हैं। मैं हूं धीरज चाहर। मेरे साथ पूर्व शिक्षा मंत्री और झज्जर से विधायक गीता भुक्कल जी मौजूद हैं। तमाम मुद्दों को पूछेंगे, मैडम से पूछेंगे। और जो आजकल सड़कों का जिक्र कांग्रेस के साथ बहुत ज़्यादा जुड़ गया है, क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा में भी राहुल गांधी सड़कों पर जो है खूब मेहनत कर रहे हैं। मैडम गीता भुक्कल ने भी झज्जर की जो सड़कें हैं उनका विधानसभा में मुद्दा उठाया था। कुछ दिन पहले दुष्यंत चौटाला भी झज्जर में आए थे, तो उन्होंने कहा था कि दिसंबर तक जो है सड़कों का काम पूरा हो जाएगा। हालांकि साथ साथ पैच वर्क भी किया गया था, लेकिन वो एक फॉर्मेलिटी सी बन करके रह गई थी। जो सड़कों की हालत है वो जो कि तो है। और भी तमाम जो मुद्दे हैं, एमबीबीएस छात्रों की जो बॉन्ड पॉलिसी है उसको लेकर है, नशा जो लगातार बढ़ रहा है उसको लेकर के है, तमाम सवालों को लेकर के जो है हमारी बातचीत रहने वाली है। मैडम, सबसे पहले तो स्वागत।
धन्यवाद बहुत बहुत।
मैडम, जैसा कि मैंने जिक्र किया, आजकल कांग्रेस पार्टी जो है सड़कों से खासा नाता रह रहा है। भारत जोड़ो यात्रा भी लगातार चल रही है कई दिनों से, और आपने भी जो है झज्जर की सड़कों की जो टूटी हालत है उनका मुद्दा विधानसभा में उठाया था। अब सरकार ने प्रत्येक जो विधायक है उसको 25-25 करोड़ का जो है ग्रांट जो सड़कों को रिपेयर कराने के लिए दे रही है, तो आपकी फाइल जो है आपने लगा दी है, तो उसको लेकर के आप बताइए।
हाँ, देखिए, आपने सही कहा, हमारे आदरणीय नेता राहुल गांधी जी कन्याकुमारी से कश्मीर की 3570 किलोमीटर की पद यात्रा कर रहे हैं, तो तमाम सड़कों से वो गुजरते हुए जा रहे हैं और लोगों को जोड़ने का काम आ, कर रहे हैं और बहुत ही कामयाब ये यात्रा है जिससे कि भारत देश में एक उमंग का माहौल बना हुआ है। और जहाँ तक मैं झज्जर की सड़कों की बात करूँ, बद से बदतर स्थिति हो रही है। जब से कांग्रेस की सरकार गई है, हमारे क्षेत्र के साथ लगातार भेदभाव हुआ है। लगातार मैंने, चाहे वो हमारे बाईपास की बात हो, रोड्स की, यहाँ से ग्वालिसन रोड वाला जो है हमारा झज्जर सिटी से ग्वालिसन छूछकवास से लेकर मातनहेल खेड़ा थ्रू हो, चाहे हमारा मातनहेल से कोसली रोड है, ये सारे के सारे सड़कें हमारी लगातार टूटती जा रही हैं और बद से बदतर स्थिति उनकी होती जा रही है। चाहे वो हमारे झज्जर शहर की इंटरनल रोड्स की बात हो, हमने इन सब मुद्दों को विधानसभा में भी मजबूती के साथ विद प्रूफ उठाने का काम किया और सरकार की ओर से आश्वासन भी मिला, लेकिन कुछ हुआ नहीं, सिवाय गड्ढे थोड़े से भरने का काम ही है। और वो ऐसा घटिया क्वालिटी का पैचवर्क किया है जो कि दो तीन दिन में ही वो सारा का सारा उखड़ रहा है। ये आने वाला विधानसभा सत्र फिर से होगा, फिर से झज्जर की सड़कों की आवाज़ जो है विधानसभा में गूंजेगी। विधानसभा में एक आश्वासन मिला था पच्चीस करोड़ की सड़कों को, जिस समय कहा गया था उसी समय ही हमने झज्जर के गांव की, शहर की इंटरनल रोड्स के हमने यहाँ से प्रायोरिटी लिस्ट जो है सरकार को देने का काम किया है। अब हम चाहते हैं कि प्रदेश के डिप्टी सीएम जो बार-बार एक घोषणा कर रहे हैं या मुख्यमंत्री जी कहने का प्रयास कर रहे हैं, हमारे क्षेत्र के साथ बिना भेदभाव किए हमने फाइल्स ऑलरेडी लगा दी हैं, भेज दी हैं, प्रायोरिटी लिस्ट भेज दी है, हम रिमाइंडर भी भेज देंगे, फिर रिमाइंडर भेज देंगे, फिर भेज देंगे, लेकिन सरकार जो है मेरे विधानसभा क्षेत्र झज्जर की सड़कों की ओर ध्यान दे, उनका संज्ञान ले, पैच वर्क के साथ साथ वाइडनिंग, स्ट्रेंथनिंग और नई सड़कों का जो कंस्ट्रक्शन का काम है उसको तुरंत जो है सरकार करने का काम करे।
मैम, आप भी एक शिक्षा और स्वास्थ्य मंत्री रह चुके हैं। बॉन्ड पॉलिसी को लेकर एमबीबीएस छात्र लगातार धरना कर रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, तो इसको आप किस प्रकार से देखती हैं? क्योंकि जो एक डॉक्टरी की जो पढ़ाई होती है, जो प्राइवेट सेक्टर में तो बहुत ज़्यादा पैसे लगते हैं, लेकिन टेस्ट दे करके जो जिनका एडमिशन होता है तो काफ़ी जो है गरीब परिवार का जो बच्चा भी है वो शिक्षा प्राप्त करके जो है डॉक्टर बन सकता है। तो इस बॉन्ड पॉलिसी को लेकर लगातार विरोध हो रहा है, उसको लेकर आप कैसे देखते हैं?
देखिए, पहले ही प्रदेश भर में डॉक्टर्स की बहुत ज़्यादा कमी है, पैरामेडिक स्टाफ की बहुत ज़्यादा कमी है। हमारे मेडिकल कॉलेजेस जो हैं उनमें सीटें नहीं बढ़ाई गई हैं, एमबीबीएस की, एमडी की या स्पेशलाइज्ड कैडर है वो खड़ा नहीं हो रहा है। जो डॉक्टर्स हैं वो नौकरी लगातार छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं, जो कि बहुत ही एक चिंता का विषय है। खासतौर से कोरोना काल में कोरोना वॉरियर्स के रूप में डॉक्टर्स ने अच्छी सेवा देने का प्रयास किया, लेकिन कमी होने की वजह से डॉक्टर्स खुद ही स्ट्रेस में बहुत ज़्यादा थे। और अब नीट की कॉमन एंट्रेंस टेस्ट की एक परीक्षा पास करके जो बच्चे यहाँ पर आए हैं, काउंसलिंग के दौरान उनसे दस लाख का पर ईयर, फोर्टी लाख से ज़्यादा का बॉन्ड भरवाया जा रहा है। पचास हज़ार की फ़ीस को बढ़ाकर साढ़े पाँच लाख से साढ़े सात लाख की जा रही है। एक चाहे वो पैसे वाला हो चाहे गरीब हो, एक आम व्यक्ति हो, वो ये फीस और क्यों दे? सरकार को सोचना चाहिए कि पहले ही कमी है, पहले ही हमारी C H C, P H C, general hospital, medical colleges जो हैं उसमें डॉक्टर्स हमारे यहाँ इतने ज़्यादा कम हैं, और उसके बाद इस तरह की बॉन्ड पॉलिसी लाना सरकार की नीयत पर प्रश्न चिन्ह लगाती है। सरकार को तो उल्टा और ज़्यादा मेडिकल कॉलेज बनाने चाहिए, और ज़्यादा भर्ती करनी चाहिए, और ज़्यादा फीस कम करनी चाहिए। उल्टा उनके ऊपर जब ये बच्चे रोहतक में या तमाम जगह पर, चाहे करनाल की बात हो, गुड़गांव की बात हो, धरने पर बैठे हैं, बजाय सरकार उनसे बातचीत करने के, मुख्यमंत्री जी और सरकार जो है उनका मखौल उड़ा रही है, उनके ऊपर लाठीचार्ज कर रही है, उनको हाउस अरेस्ट कर लिया और उन्होंने इस चीज़ का बहुत विरोध किया है। हम चाहते हैं आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने धरने धरना स्थल पर गए और आश्वासन दिया है कांग्रेस पार्टी ने, और हम लोग इस मुद्दे को विधानसभा में उठाने का प्रयास करेंगे। मैंने प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री से भी बात करने का आ, काम किया, मैंने प्रदेश की जो एसीएस हैं उनसे भी मैंने बात की है, यहाँ के मेडिकल सुप्रिटेंडेंट हैं, जो डायरेक्टर्स हैं उनसे भी बात की है, और बहुत सारे बच्चे जो कि हमारे पास, जैसे मैंने आपको बताया, वो ज्ञापन भी हमें देकर गए हैं और उनके साथ बड़ा अन्याय हो रहा है। सरकार को तुरंत ही बॉन्ड पॉलिसी को वापस लेना चाहिए, इस अनिवार्यता को ख़त्म करना चाहिए। बहुत सारे बच्चे सरकारी सेवा देना चाहते हैं, लेकिन आप उनको पहले पास आउट तो होने दें, और इनकी इस पॉलिसी की वजह से, अनिवार्य जो बॉन्ड पॉलिसी की है उसकी वजह से बहुत सारे ऐसे बच्चे जिनको कि हमारे हरियाणा के मेडिकल कॉलेजेस में एडमिशन मिला था, वो यहाँ से सीटें छोड़ छोड़ कर चले गए हैं। और सरकार का ध्यान सरकारी संस्थान को बंद करके प्राइवेट प्राइवेटाइजेशन की ओर जो जा रहा है वो बहुत चिंता का विषय। आने वाले समय में हरियाणा की जनता को बहुत ज़्यादा मेडिकल क्षेत्र में दिक्कतें आने वाली है। सरकार को इसको तुरंत वापस लेने का काम करना चाहिए।
मैम, पूरे देश में जो है किसान आंदोलन की दोबारा से सुगबुगाहट जो है तेज़ हो गई है। पिछली बार जब किसान आंदोलन वापस हुआ तो एमएसपी की पर कमेटी बनाने की प्रधानमंत्री ने वादा किया था, और हरियाणा की बात करें तो उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने भी कहा था कि जब तक एमएसपी ना अगर किसानों को नहीं मिलती है तो मैं सरकार से जो है इस्तीफा दे दूँगा। पिछले दो साल से जो है बाजरे की खरीद पर एमएसपी किसानों को मिल नहीं रही है, तो ऐसे में आप इसे किस प्रकार से देखते हैं? और दोबारा से अगर किसान आंदोलन अगर शुरू होता है तो जो है मुश्किलें तो सरकार के लिए बढ़ने ही वाली हैं, तो इसको लेकर कैसे देखते हैं?
देखिए, केवल राजनीतिक लाभ के लिए देश के प्रधानमंत्री ने तीन काले कृषि कानून क्षमा याचना करते हुए वापस लेने का काम किया, उस पर कोई भी कार्य आगे नहीं बढ़ा। साढ़े सात सौ से ज़्यादा किसानों ने शहादत दे दी। आज किसान हमारा अन्नदाता, जो कि हमारी अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी है, सड़कों पर धक्के खाता रहा, उनकी फसल बर्बाद हो गई, जो खरीदी हुई फसल थी वो सड़ गई सही और हर जगह पर। और सरकार हरियाणा में तो और बद से बदतर स्थिति है, हर चीज़ का पोर्टल, रजिस्टर्ड पोर्टल, क्षतिपूर्ति पोर्टल, भावांतर भरपाई के लिए पोर्टल, आप पास लेकर जाएंगे तो पोर्टल। एक किसान इन पोर्टल्स पर जाएगा और जो कि अच्छे ढंग से कार्य नहीं कर रहे हैं, या अपनी फसल को बोएगा। और साथ में जो बेमौसमी बारिश हुई लगातार, उससे पिछली फसल भी सारी ख़राब हो गई, धान बाजरा ज़्यादातर ख़राब हो गया और गेहूं की फसल भी वो जो है वो इस समय बीज नहीं पा रहे हैं। आ, यूरिया के लिए और खाद के लिए सर किसान जो है लाइनों में लगा हुआ है, खाद बीज उनको मिल नहीं रहा है, किसान बहुत ज़्यादा दुखी है। और किसान को सरकार की ओर से, जो केंद्र सरकार या राज्य सरकार की ओर से यह आश्वासन दिया गया था कि जो किसान आंदोलन के दौरान मुकदमे बने थे, सभी के सभी मुकदमे जो हैं वो वापस लिए जाएंगे, एमएसपी की गारंटी दी जाएगी। तो हम चाहते हैं जैसे बहुत सारे राज्यों में, उस समय पंजाब में कांग्रेस की सरकार थी या राजस्थान में या छत्तीसगढ़ में एमएसपी पर कानून बना दिया गया, हरियाणा में भी ये कानून बनना चाहिए। हम पूरी तरह से किसानों की मांगों का समर्थन करते हैं और आज जो किसान लगातार फिर से धरना प्रदर्शन करने की बात कर रहे हैं, सरकार को इस चीज़ को गंभीरता से लेना चाहिए और सरकार को जो है किसान हितैषी फैसले तुरंत लेने चाहिए और जो काले कानून हैं उनको भी तुरंत जो उस समय वापस ले लिए गए थे, किसान संगठनों की ये बहुत बड़ी एक जीत हुई थी, उनसे दोबारा से बातचीत करके किसान के हित में फैसले लिए जाने का काम करना चाहिए।
मैम, लगातार हरियाणा में जो है कर्जा लोगों के ऊपर बढ़ रहा है। अगर हर परिवार की बात करें तो हर परिवार पे छः लाख रुपए का कर्जा आज के दिन है। कल पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने भी ये सवाल उठाया था, तो इसका कारण क्या मानती हैं? लगातार जो प्रदेश में भ्रष्टाचार हो रहे हैं उसका ये कारण है, या फिर कोई जो निवेश जो हरियाणा प्रदेश में नहीं हो रहा है पिछले आठ साल से जो है, पिछले 2021 के आंकड़े की बात करें तो जो है पिछले आठ साल में सबसे कम निवेश हरियाणा में मैडम हुआ, तो इसका कारण क्या मानती हैं?
देखिए, हरियाणा प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति जो बद से बदतर होती जा रही है। कोरोना काल में सही ढंग से फैक्ट्री इंडस्ट्रीज़ को उनको प्रेशराइज़ किया गया, उनके ऊपर एक तो फैक्ट्री बंद हो रही थी, दूसरा उनसे खर्चे लिए गए। ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस में कह रहे हैं हम बहुत ज़्यादा आगे चल रहे हैं। हैपनिंग हरियाणा की बात करने वाले में लगातार मिस हैपनिंग पे मिस हैपनिंग्स हो रही हैं। जो स्मॉल एंड मीडियम इंडस्ट्रीज़ के लिए कहा गया था कि हम युवाओं को लोन देंगे, सरकार उसको लोन नहीं दे रही है। अब बेरोज़गार युवा पढ़ा लिखा लगातार खून से पत्र लिख रहा है, सरकार उनको रोज़गार नहीं दे रही है। और मैं समझती हूँ ये इस तरह के बहुत सारे मुद्दे हैं जिसको लेकर आ, केवल सरकार जो है पब्लिसिटी स्टंट कर रही है। जितनी भी इन्वेस्टमेंट है केवल केवल मीडिया मतलब मीडिया मैनेजमेंट है या इन्वेस्टमेंट जो है सारा का सारा केवल पब्लिसिटी में पैसा लगा रही है। यहाँ बुज़ुर्गों की पेंशन काट रही है, विधवाओं की पेंशन काट रही है, युवाओं को रोज़गार नहीं दे रही है, बच्चों को कॉपी किताबें नहीं मिल रही है, स्कूलों पे ताला लग रहा है, फैक्ट्री इंडस्ट्री यहाँ से लगातार पलायन करती जा रही है। जो लॉ एंड ऑर्डर पे आपने देखा होगा लगातार लूटपाट की घटनाएँ और इस तरह से बढ़ता जा रहा है। तो मैं समझती हूँ सरकार की नॉन परफॉर्मिंग गवर्नमेंट ये रही है, इस वजह से ही आ, सरकार की ओर लोगों का बिल्कुल भी रुझान नहीं है और यहाँ पर जो है कर्जा लगातार बढ़ता जा रहा है। सरकारी संपत्तियों को सरकार बेच बेच कर जो है वो अपना काम चला रही है।
नशा लगातार मैम हरियाणा में पस, जो है अपने पैर पसार रहा है। अगर 2022 की बात करें तो लगभग चौरासी पिचासी जो युवा हैं वो नशे के कारण जो है उनकी मौत हो चुकी है। पिछले कुछ दिन पहले भी झज्जर में भी ढाई सौ के जी जो है गांजा पकड़ा गया। तो क्या मानती हैं जो बेरोजगारी की जो दर इतनी हाई है, जो लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा है, अपराध मामले जो बढ़ रहे हैं, तो इनका कारण क्या मानती हैं जो नशा इतना हरियाणा में फैल रहा है? क्या सरकार व्यवस्था करने में जो है फैल नज़र आ रही है, किस प्रकार की?
देखिए, विधानसभा के सत्र में ध्यान आकर्षण प्रस्ताव नशे को लेकर लगाया गया था और उस पर लगातार चर्चा हुई। पिछले साल भी हुई, इस साल भी हुई। बहुत सारी कमेटीज़ बनी, हेल्पलाइन नंबर हुए और जो विधानसभा के सदन पटल पर जो इंफॉर्मेशन रखी गई वो बहुत ही चिंताजनक थी कि लगातार ये सब करने के बावजूद भी आंकड़े बढ़ते जा रहे हैं, नशा बढ़ता जा रहा है, युवा नशे की चपेट में आता आता जा रहा है, नशे की तस्करी बढ़ती जा रही है। तो क्या कारण है, क्या इसमें पुलिस प्रशासन या सरकारी तंत्र इसमें शामिल है? क्या कारण है युवाओं को हम रोज़गार नहीं दे पा रहे, उनको नशा दे पा रहे हैं? तो हमें इसको बहुत ही गंभीरता से लेना चाहिए। ये हमारे बच्चों के भविष्य से बहुत बड़ा खिलवाड़ है। प्रदेश और देश के लिए ये एक अच्छा उज्जवल भविष्य हमें नज़र नहीं आता। अगर हम युवाओं को अच्छा रोज़गार सही समय पर अच्छे जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज करवाएं, उनको रोज़गार दें, उनको वेल ऑफ बनाएं, तो मैं समझती हूँ और इस तरह से खेलों में बढ़ावा दें तो इस तरह के नशे की चपेट में युवा नहीं जाएगा। लेकिन आज के आंकड़े जो कि सरकार ने स्वयं दिए हैं, पुलिस डिपार्टमेंट ने दिए हैं, हेल्थ डिपार्टमेंट ने दिए हैं, उसमें बहुत ही चिंताजनक एक स्थिति आ रही है कि सरकार की जानकारी में होते हुए भी बहुत बार सभी चीज़ें बता दी गई हैं, उसके बावजूद भी नशा कंट्रोल में नहीं हो रहा है। ये कि बहुत ही चिंता का विषय है। बहुत सारे पेरेंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा इस बात को लेकर दुखी हैं। शिक्षण संस्थाओं में यहाँ तक कि लड़कियाँ भी नशा करने लग गई हैं। शिक्षण संस्थाओं में, स्कूलों में, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ में खुलेआम नशा जो है वो बिक रहा है। तो मैंने उनको सुझाव भी दिया था विधानसभा में कि हर स्टूडेंट का मेडिकल चेकअप होना चाहिए। सरकार हर चाहे स्कूल की बात हो, कॉलेज की बात हो, यूनिवर्सिटी की बात हो, हर बच्चा जो शिक्षण संस्थान में जाता है उसका मेडिकल चेकअप होगा और उसको एक अच्छी काउंसलिंग दी जाएगी, एक अच्छा माहौल दिया जाएगा। तो हम समझते हैं युवाओं को हम नशे की चपेट से दूर कर सकते हैं। ये बहुत ही गंभीर विषय है। इसमें कोई किसी प्रकार की राजनीति ना करते हुए हम भी चाहते हैं हम सरकार की मदद करें और ये जो बढ़ता हुआ नशे का कारोबार है, इसको सरकार जो है हर तरह से मेहनत करते हुए इसको ख़त्म करने का काम करें।
मैम, ईडी आजकल फिर से चर्चा में है, जो उनके डायरेक्टर हैं एस के मिश्रा, उनका तीसरी बार जो है कार्यकाल एक्सटेंशन किया जा रहा है। पिछली बार जब उनका कार्यकाल बढ़ाया गया था तो जो विपक्ष के नेता भी हैं कोर्ट में गए थे, कोर्ट का सहारा लिया गया था, लेकिन एक स्पेशल अध्यादेश ला करके उनका जो है कार्यकाल बढ़ाया गया। पिछले आठ साल से जब से एनडीए की सरकार बनी है मैम, तो आंकड़े देखते हैं तो ईडी के द्वारा 121 जो नेता हैं उनके ऊपर कार्यवाही की गई है, जिसमें से 115 जो है कांग्रेस और विपक्षी जो अन्य दल हैं उनके नेता हैं। तो आप किस प्रकार से देखती हैं कि जो लगातार जब से एनडीए की सरकार बनी है, जो विपक्ष के नेताओं के ऊपर जो ईडी है, सीबीआई है, इनकम टैक्स है, इनके जो है छापे बढ़े हैं, तो ये बदले की भावना से जो है काम कर रहे हैं, किस प्रकार से देखते हैं?
देखिए, संविधान के तहत जो है बहुत सारी संवैधानिक संस्थाएँ ऐसी बनाई गई जो कि ऑटोनोमस काम करती हैं, इंडिपेंडेंट एजेंसीज होती हैं। कभी भी सरकार ने दबाव की राजनीति करके उनका दुरुपयोग नहीं किया, लेकिन जब से केंद्र में ये सरकार आई है राजनीतिक द्वेष की भावना से और दबाव करके इस तरह के कार्य कर रही है। मैं समझती हूँ इन संस्थाओं को भी स्वयं ऑटोनॉमी से और अच्छे ढंग से कार्य करना चाहिए। क्या कारण है कि विपक्ष के नेता जो हैं वो ज़्यादातर उनके चुंगल में हैं और जबकि बीजेपी के नेता या जो जो इनको बीजेपी को ज्वाइन कर लेता है उन पे नहीं है, तो इसको बड़ा ही चिंता का विषय है। प्रदेश में जो लोकतांत्रिक व्यवस्थाएं हैं उनका दुरुपयोग लगातार बढ़ता जा रहा है, जो कि एक चिंता का विषय है, जिसके लिए कि लगातार कांग्रेस ने और तमाम विपक्षी दलों ने बहुत बार प्रदर्शन करके राष्ट्रपति महोदय के नाम ज्ञापन भी देने का काम किया है।
आदमपुर उपचुनाव के बाद मैम 2024 की जो सुखबुगाहट है वो तेज हो चुकी हैं। आदमपुर में कांग्रेस इस बात को लोगों को दिखाने में कामयाब रही कि जो मुकाबला 2024 का होने वाला है वो कांग्रेस वर्सेज अदर का होने वाला है, तो इसका क्या कितना फ़ायदा आप मानती हैं कि जो 2024 के चुनाव में कांग्रेस को मिलने वाला है? क्योंकि 2019 के चुनाव के अगर देखें तो आईएनएलडी पार्टी का अलग से, जेजेपी पार्टी और जो वोटों का जो ध्रुवीकरण हुआ उससे जो है कांग्रेस को कितना नुकसान हुआ और 2024 में इन सब चीज़ों का कितना फ़ायदा कांग्रेस को होने वाला।
देखिए, बीजेपी वर्सेस कांग्रेस सभी पार्टियां, चाहे राज्यसभा का चुनाव चाहे राष्ट्रपति का चुनाव हो, चाहे यहाँ पर जो चुनाव हुए हैं आदमपुर का उपचुनाव हो, उसमें कांग्रेस वर्सेस सभी पार्टियां इकट्ठी हो गई, चाहे ये इकट्ठी हो जाएं। बीजेपी जेजेपी पूरी तरह से फेल है और इनेलो भी इन्हीं के साथ मिली हुई है। जितनी भी पार्टियां छोटी मोटी और बनी हैं वो भी बीजेपी का समर्थन कर रही हैं, लेकिन कांग्रेस अपनी नीतियों के, अपने प्रोग्राम्स पे, अपनी पॉलिसीज़ पे जनता के बीच जा रही है। लोग आज के समय में आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के राज में, चाहे वो किसान हैं, गरीब हैं, दलित हैं, महिलाएं हैं, व्यापारी हैं, कर्मचारी हैं, बेरोजगार युवा हैं, और यहाँ पर बढ़ता हुआ व्यापार है, खुशहाली है, खेल नीति है, हमारी हमारी जो शिक्षा चिकित्सा नीति है, उसको लेकर आज लोग याद कर रहे हैं। और लोगों ने पूरी तरह से मन बनाया है कि बीजेपी ने जो चुनाव के दौरान वायदे किए थे वो कोरे वायदे निकले। अगर कोई भला प्रदेश में कर सकता है तो कांग्रेस पार्टी और आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी कर सकते हैं।
2024 की हमारी पूरी तैयारी है, कांग्रेस पूरी तरह से मजबूती से लगी हुई है, संगठन के गठन की प्रक्रिया चल रही है। 2019 में भी मैं समझती हूँ जनता का मन था, लेकिन पिचहत्तर पार का नारा और तमाम इस तरह की पब्लिसिटी स्टंट जो सरकार ने मीडिया के माध्यम से और वैसे करने से जो किया, कई चैनल्स तो पिचासी तक बीजेपी की दिखा रहे थे और जबकि बीजेपी को जो है जेजेपी के साथ अलायंस करके सरकार बनानी पड़ी और जेजेपी ने बीजेपी के खिलाफ वोट मांगने का काम किया था, लेकिन सत्ता के लालच में उनके साथ अलायंस कर रही है। तो आज के समय में सभी वर्ग जो हैं इस सरकार से, क्योंकि इनका पूरी तरह से एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर रहा है, सरकार से दुखी हैं और उन्होंने पूरी तरह से सरकार को हटाने का और कांग्रेस पार्टी की सरकार बनाने का हरियाणा प्रदेश की जनता ने पूरी तरह से मन इस समय बना लिया है।
बात करने के लिए।
धन्यवाद।
ये पूर्व शिक्षा मंत्री और झज्जर से विधायक गीता भुक्कल थी और तमाम मुद्दों पर हमने बात की। एमबीबीएस छात्रों की बॉन्ड पॉलिसी को लेकर हो, नशे को लेकर हो, बढ़ती बेरोजगारी को लेकर हो, और जो 2024 के जो विधानसभा चुनाव होने हैं, इनका कहना है कि जो सीधा मुकाबला होना है वो बीजेपी और कांग्रेस को ले के बीच में होना है। और जो वोटों का जो ध्रुवीकरण जो 2019 में हुआ, जिसमें जेजेपी की 10 सीटें गई, जेजेपी की जो इन आईएनएलडी पार्टी हो चाहे दूसरी अन्य पार्टी हो, तो सीधा मुकाबला अब की बार 2024 में जो है कांग्रेस और बीजेपी के बीच होना है। बेहद बेबाकी से तमाम जो सवाल हैं उनका जवाब दिया। फिलहाल के लिए शुक्रिया।